वो एक चीज जो मारे पूरे फोकस की धजया उड़ा रही है जो मारे फोकस को सबसे ज़्धा decreased कर रहे है वो है multitasking यानि किसी भी काम को हम करतो रहे हैं लेकिन पूरे फोकस के साथ में नहीं कर रहे हैं उसी काम के साथ साथ हम दूसरा काम भी कर रहे हैं जसलिक पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई के साथ साथ में हम notification को check करके distract हो रहे हैं और ये चीज आपकी पूरे focus की धजया उड़ा रही है focus की जो power है उससे आप underestimate नहीं कर सकते क्योंकि आपका focus आपकी reality को define करता है for example जब एक magnifying glass को धूप में ले जाकर किसी एक particular चीज पर focus कराए जाता है और continuously उस पर focus करा दिया जाए तो कुछी जहरे में उस पर आग लग जाएगी और अगर वो एक second पहले भी उसे वहाँ से हटा दिया गया तो आप आप नहीं लगीगी सारा खेल focus का है यहनि अगर आपका focus दगड़ा है तो दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं जो आप नहीं कर सकते कुछ student ऐसे होते हैं जो 5-6 गंटे पढ़कर पी उतना outcome नहीं दे पाते हैं जितना कि कुछ student 2-3 गंटे पढ़कर outcome दे देते हैं क्योंकि first वाले का focus second वाले से ज़्यादा है problem यह कि हमारी आदत पढ़ चुकी है distract होने की और एक टाइम पर एक से ज़्यादा काम करने की और फिर हमारा mind भी इसी तरीके से काम करने लगता है और फिर हम बार बार इसी तर डिस्टेक्ट होते रहते हैं किसी भी एक काम पर focus करना कोई एक दिन का काम नहीं है इसके लिए आपको focus को अपनी habit में लाना होगा सबसे पहले हमको focus करने पर focus करना होगा क्योंकि जब ये बात हमको समझ में आ गई कि जहां पर हम focus करेंगे वहां से अच्छे result मिलना शुरू होगे जहां पर हम जितना ज्यादा focus करेंगे वहां से उतना ज्यादा result मिलेगा जहां पर हमारा focus जितना दगड़ा होगा वहां पर outcome भी उतना ही दगड़ा होगा पेले आपको ये समझना होगा कि focus हमेशा सही जगह पर करना है बिलगेटस ने एक बार कहा था कि मैं सफल इसलिए हुआ क्योंकि मैंने बहुती कम चीजों पर फोकस किया कम चीजों पर फोकस करो लेकिन फोकस को एसा करो कि कोई माई का लाल आकर भी आपको डिस्टेक्ट न कर पाए अपनी willpower को इतना strong बनाओ कि बड़ा से बड़ा distraction भी आपके फोकस के आगे छोटा बन जाए जब आप हर चीज में अपने फोकस को include कर दोगे तो आप कमाल के changes देखोगे अपने work में Insured अगर मैं आपको समझाओं तो कुछ भी काम करने से पहले अपने mind को alert कर दें कि इसको focus के साथ में करना है अपने mind को बार बार याद दिलाए focus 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 बार बार अपने आप से कहें जहां पर भी आप पड़ाए करते हैं जो भी आपका work बैसे जहां पर भी आप कुछ भी काम करते हैं या फिर अपने घर में कहीं पर भी काहँज़ पर focus लिखें और वहाँ पर चिपका दें ताकि आपको बार-बार याद आएगा कि focus करना है और कुछ भी काम करो तो सबसे पहले माइन में यही रखना है कि इसको पूरे फोकस के साथ में करना है जो काम जो चीज़ा आपको डिस्टेट करती है वो काम पहले ही निपटालो और अगर एक लाइन में समप करों तो फोकस करने पर फोकस करना है नेक्स्ट वीडियो मिस ना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करते हैं अगले वीडियो में फिर मिलते हैं चाहिए हिन